Hello students, twelfth accountancy. आज हम आगे के क्वेश्चन करने वाले हैं। हमने करीब थर्टी क्वेश्चन पार्टनरशिप में बेसिक कॉन्सेप्ट में तीस क्वेश्चन कर लिए हैं। आगे की जो थर्टी वन से जो स्टार्ट हो रहा है वो है हमारा लाभ की गारंटी वाला। जब कम से कम दो या अधिक से अधिक पचास साझेदार जब पार्टनरशिप करते हैं तो उसमें मान लो दो साझेदार है या चार साझेदार है, तो उनको यदि मान लो किसी और साझेदार पार्टनर की ज़रूरत होती है तो उसे यदि उन्हें शामिल करना होता है तो उसे उन्हें तैयार करना रहता है, उसके उसको मनाना पड़ता है कि हमारे पार्टनरशिप में आ जाओ। उसकी कुछ न कुछ उन्हें आवश्यकता रहती है, इसलिए उसे शामिल करना रहता है। अब ऐसी स्थिति में वह कुछ शर्त रखता है कि मुझे एवरी ईयर प्रति वर्ष इतना लाभ होना चाहिए। अब लाभ नहीं हुआ तो तो उस परिस्थिति में जो बचे हुए जो पार्टनर है वह जो पहले के जो साझेदार है वो उसको गारंटी देते हैं कि तुझे वर्ष में इतना लाभ होगा ही, और नहीं होगा तो वो लाभ हम देंगे। और वो जो साझेदार है वह अपने लाभ विभाजन अनुपात में उसे जो अंतर की राशि वो उसे देते हैं। कभी-कभी कोई एक ही पार्टनर उसकी जिम्मेदारी ले लेता है। तो इसी से रिलेटेड आज हम प्रश्न देखते हैं, लाभ की गारंटी वाला प्रश्न। देखिए, पी क्यू आर साझेदार है, उनका लाभ विभाजन का अनुपात है दो अनुपात दो अनुपात एक। अब उन्होंने आर को, अन्य साझेदारों ने आर को आश्वासन दिया, पी और क्यू ने आर को ये गारंटी दी, आश्वासन मीन्स गारंटी, कि उसे कम से कम चौदह हज़ार चार सौ रुपये का लाभ अवश्य मिलेगा। अब चालू वर्ष का शुद्ध लाभ उनका हुआ अड़सठ हज़ार चार सौ। हमें क्या बनाना है, लाभ हानि नियोजन खाता बनाना है। ठीक है, तो हम लाभ हानि नियोजन खाता, इसके आधार पर हम लाभ हानि नियोजन खाता बनाते हैं। देखिए, तो सबसे पहले तो लाभ हानि नियोजन खाते में फॉर्मेट बनाते हैं उसका। पहले तो लाभ हानि नियोजन खाता, particular amount, particular and amount. ठीक, चलिए profit and loss appropriation account, particular amount, particular और अमाउंट। ठीक है, वर्ष का लाभ क्या आया वो यहाँ आएगा, by profit and loss net profit कितना आया है, अड़सठ हज़ार चार सौ रुपये। अब इस अड़सठ हज़ार चार सौ रुपये को हमें क्या करना है, उनके बीच में बांट देना है, अड़सठ हज़ार चार सौ। तो साझेदारों के बीच में बढ़ जाएगा ये, क्योंकि उनके बीच में हमें दो अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटना है। तो प्रॉफिट ये कहाँ जाएगा, transfer to capital account, partners capital account. कौन कौन है, पी, क्यू और आर। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम यहाँ पर लाभ का विभाजन करते हैं। पी के हिस्से में कितना आएगा, अड़सठ हज़ार चार सौ रुपये गुणित उनका लाभ विभाजन अनुपात क्या है, दो अनुपात दो अनुपात एक। इस अनुपात में पी क्यू आर बांटेंगे तो अड़सठ हज़ार चार सौ गुणित दो, पी का हिस्सा कितना है दो बटे टोटल हिस्सा कितना हो गया पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच छः तीस, पाँच आठ चालीस, कितना हो जाएगा ये, दो शून्य शून्य, दो आठ सोलह, दो छः बारह और एक तेरह, दो तिया छः और एक सात और दो एकम दो, सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ रुपये पी के हिस्से में आ रहा है। क्यू के हिस्से में कितना आएगा, अड़सठ हज़ार चार सौ गुणित दो बटे पाँच, यही था। इसका मतलब क्यू का हिस्सा भी कितना आएगा, सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ रुपये। फिर आर का हिस्सा कितना आएगा, अड़सठ हज़ार चार सौ गुणित एक बटे पाँच, ये हमने बांटा था तो कितना है, तेरह हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, तेरह हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। ठीक है, तो पी के हिस्से में सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ, सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ, क्यू के हिस्से में भी सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ और आर के हिस्से में आया तेरह हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। अब प्रश्न में क्या कंडीशन दी है कि आर को कम से कम चौदह हज़ार चार सौ रुपये का प्रॉफिट जरूर मिलेगा। अब यदि चौदह हज़ार आर को जो गारंटी दी गई है चौदह हज़ार चार सौ रुपये की और मिल कितना रहा है तेरह हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, इसका मतलब कितना कम मिल रहा है, तेरह में से छः छः गया सात, तीन में से तीन, सात सौ बीस रुपये, सात सौ बीस रुपये कम मिल रहे हैं। अब ये सात सौ बीस रुपये जो है ये कौन वहन करेगा, तो दोनों पार्टनर ने उसे गारंटी दी है कि भाई यदि जो जितना पैसा कम मिलेगा वो हम देंगे। तो कौन देगा? पी और क्यू। पी और क्यू वहन करेगा इस सात सौ बीस रुपये को। अब किस अनुपात में वहन करेंगे? उनका अनुपात क्या है? दो अनुपात दो। पी और क्यू का हिस्सा कितना है? दो अनुपात दो, मतलब बराबर बराबर। तो सात सौ बीस रुपये का छत्तीस सौ, मतलब तीन सौ साठ और तीन सौ साठ रुपये पी और क्यू वहन करेंगे। मतलब पी के खाते लाभ में से तीन सौ साठ माइनस होगा, क्यू के खाते में से तीन सौ साठ माइनस होगा और आर के खाते में सात सौ बीस रुपये जुड़ जाएगा। तो कितना हो जाएगा? सत्ताईस हज़ार तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ माइनस हो गया तो सत्ताईस हज़ार, यहाँ भी सत्ताईस हज़ार और ये कितना हो जाएगा? चौदह हज़ार चार सौ रुपये। टोटल हो गया अड़सठ हज़ार चार सौ। ठीक है, ये आ गया होगा समझ में। जो लाभ दिया रहता है उस लाभ को लाभ विभाजन अनुपात में बांटना है, उसे यहाँ लिखना है। फिर देखना है कि किस व्यक्ति को, किस साझेदार को कितनी गारंटी दी गई है। आर को गारंटी दी गई थी कि चौदह हज़ार चार सौ रुपये मिलेगा, लेकिन आर को मिल रहा है तेरह हज़ार छः सौ अस्सी, कम कितना मिला? सात सौ बीस रुपये। तो इस सात सौ बीस रुपये को किसने वहन करने का बोला है? ए, पी और क्यू ने। तो वो पी और क्यू अपने लाभ विभाजन अनुपात में बांटेंगे, तो उनका लाभ विभाजन अनुपात क्या है? दो अनुपात दो है, बराबर बराबर है। तो तीन सौ साठ तीन सौ साठ बांट लिया, मतलब उनका लाभ तीन सौ साठ रुपये से कम हो जाएगा, क्यू का तीन सौ साठ से कम हो जाएगा और आर के खाते में सात सौ बीस रुपये जुड़ जाएगा। तो शर्त के अनुसार आर को चौदह हज़ार चार सौ रुपये मिल गए। ठीक है, तो ये वाला जो क्वेश्चन था इकतीस नंबर वाला आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं बत्तीस नंबर वाला क्वेश्चन। बत्तीस नंबर वाला क्या दिया है देखो, अ ब व स, ए बी और सी एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि पाँच अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं, five is to three is to two अनुपात में बांटते हैं। ए ने व्यक्तिगत रूप से सी को यह गारंटी दी। यहाँ पर ए ने सी को गारंटी दी है, जो ए है इसने सी को गारंटी दी है। क्या गारंटी दी है? कि स को लाभ का पूंजी पर दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज लगाने के पश्चात जो लाभ रहेगा उस पर पूंजी पर दस प्रतिशत ब्याज लगाने के पश्चात आय लाभ में बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये कम से कम मिलेगा। बाईस हज़ार पाँच सौ से कम किसी भी वर्ष नहीं होगा। मतलब जो लाभ रहेगा उस लाभ में से साझेदारों को पूंजी पर ब्याज देने के बाद जो लाभ बचेगा उस लाभ में उसका हिस्सा कम से कम बाईस पाँच सौ रहेगा, और नहीं रहेगा तो वो कौन वहन करेगा? ए वहन करेगा। ये ए ने उसे गारंटी दी है, ए ने व्यक्तिगत रूप से सी को गारंटी दी है कि सी को कम से कम बाईस पाँच सौ रुपये मिलेगा। साझेदारों की पूंजी क्रमशः ए की एक लाख बीस हज़ार है, बी की पिचहत्तर हज़ार है और सी की साठ हज़ार है।
तो और वर्ष में 2017 का जो लाभ है वो कितना हुआ, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का ब्याज काटने से पूर्व था, मतलब पूंजी पर ब्याज देने के पूर्व जो लाभ था वो कितना है, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। तो अब हम क्या करेंगे, लाभ हानि नियोजन खाता बनाएंगे। इस लाभ में से इनकी तीनों की पूंजी पर दस प्रतिशत ब्याज देंगे, उसके बाद जो लाभ बचेगा उस लाभ को पाँच अनुपात तीन अनुपात दो में बांट देंगे। फिर देखा जाएगा कि सी को बाईस पाँच सौ मिल रहा है या नहीं। यदि बाईस पाँच सौ से कम राशि मिलेगी तो वो राशि ए के खाते में से, ए के लाभ में से कम कर दी जाएगी और सी के खाते में जोड़ दी जाएगी। ठीक है, तो अब हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। चलिए इसको हम साइड में हटा देते हैं, बना लेते हैं हम। सबसे पहले profit and loss appropriation account, उसका फॉर्मेट बना लेते हैं। चलिए सबसे ऊपर आएगा हमारा profit and loss, profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account, particular amount, particular और अमाउंट। ठीक है, सबसे पहले क्रेडिट साइड में लाएंगे by profit and loss net profit. शुद्ध लाभ कितना हुआ, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास रुपये में से सबसे पहले हमें क्या देना है, इनकी पूंजी पर दस प्रतिशत ब्याज देना है। तो टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कौन कौन है, ए, बी और सी। पूंजी कितनी है उनकी, एक लाख बीस हज़ार। ए की पूंजी है एक लाख बीस हज़ार, उस पर दस प्रतिशत ब्याज देना है। इसका मतलब कितना ब्याज आएगा, बारह हज़ार रुपये ए का ब्याज आएगा। बी की पूंजी कितनी है, बी की पूंजी है पिचहत्तर हज़ार रुपये, और पिचहत्तर हज़ार रुपये का दस प्रतिशत कितना आएगा? सात हज़ार पाँच सौ रुपये। सी की पूंजी साठ हज़ार रुपये है, साठ हज़ार रुपये का दस प्रतिशत कितना आएगा? छः हज़ार रुपये। इस प्रकार से बारह हज़ार, सात हज़ार पाँच सौ और छः हज़ार, बारह हज़ार, सात हज़ार पाँच सौ और छः हज़ार। ठीक है, तो बारह सात उन्नीस बीस पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये क्या हो गया? पूंजी पर ब्याज हो गया। तो शर्त के अनुसार प्रश्न में जो समझौता है उसके अनुसार लाभ में से पहले पूंजी पर ब्याज देना है और उसके बाद जो बचा हुआ लाभ है साझेदारों में उनके लाभ विभाजन अनुपात में बांटना है। तो चलिए इस लाभ को हम बांट देते हैं। To profit transfer to partners capital account A B और सी। कितना लाभ बचा? उन एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास में से पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये माइनस कर देंगे। एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास इसमें से पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये माइनस कर दिया है। कितना बचा? आठ में से पाँच गया तीन, ग्यारह में से दो गया नौ, तिरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये का लाभ आया है। अब तिरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये हमें इन तीनों में बांट देना है। तिरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये ए, बी और सी में बांट देना है। ए तिरानवे हज़ार सात सौ पचास गुणित उनका लाभ विभाजन अनुपात कितना है? पाँच अनुपात तीन अनुपात दो, five is to three is to two, इस अनुपात में बांट देना है। तो पाँच बटे टोटल हिस्सा कितना हो गया? दस, काट दिया, कितना बचा? पचम पच्चीस, दो, पाँच सत्तर पैंतीस और दो सैंतीस, तीन, पाँच तिया पंद्रह और तीन अट्ठारह, एक पनम पैंतालीस और एक छियालीस, छियालीस हज़ार आठ सौ पिचहत्तर ए के हिस्से में आ रहा है। बी के हिस्से में कितना आ रहा है? तिरानवे हज़ार सात सौ पचास गुणित तीन बटे दस, फिर गुणा करेंगे, तीन पंजे पंद्रह, एक, तीन सात इक्कीस और एक बाईस, तीन तिया नौ और दो ग्यारह, तीन हम सत्ताईस और एक अट्ठाईस, अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस बी के हिस्से में आ रहा है। सी के हिस्से में कितना आएगा? तिरानवे हज़ार सात सौ पच्चीस गुणित दो बटे दस, कितना आ जाएगा? दो पंजे दस, दो सात चौदह और एक पंद्रह, दो तिया छः और एक सात, दो नम अट्ठारह, अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये लाभ का विभाजन हो गया। ए के हिस्से में छियालीस हज़ार आठ सौ पिचहत्तर, छियालीस हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। बी के हिस्से में अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस, और सी के हिस्से में अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये, अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये। अब प्रश्न में क्या शर्त है कि सी को बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा, कम से कम सी को गारंटी कितनी दी गई है, सी को गारंटी कितनी दी गई है कि सी को कम से कम बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा ही, कम से कम। और अभी कितना मिल रहा है, अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास। लाभ में से कितना हिस्सा मिल रहा है, अठारह हज़ार सात सौ पचास, मतलब दस में से पाँच गया पाँच, चौदह में से सात गया सात, ग्यारह में से आठ गया तीन, तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये उसे कम मिल रहा है। अब ये तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये कम ए ने उसे गारंटी दी है कि कम से कम बाईस पाँच सौ मिलेगा और नहीं मिला तो मैं दूंगा, मतलब ए देगा। तो भैया ए के खाते में से तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये कम करेंगे और बी के सी के खाते में तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये जोड़ देंगे। ठीक है, इसका मतलब बी का खाता वैसा का वैसा रहेगा, अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस ही रहेगा। और ए का कितना हो जाएगा, छियालीस हज़ार आठ सौ पिचहत्तर में से तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये माइनस कर देंगे, चार तिरतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये ए को मिलेगा, बी को वही का वही रहेगा और सी को कितना मिल जाएगा, जो बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये उसको जो बोला गया था उतना मिल जाएगा। इसका मतलब टोटल हमारा कितना हो गया, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास, और इधर भी कितना हो गया, एक लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास। ठीक है, तो इस प्रकार से हम ये वाला सवाल भी, सबसे पहली स्टेप लाभ लिखा गया, उस लाभ में से पूंजी पर ब्याज दिया गया, पूंजी पर ब्याज घटाने के बाद जो लाभ आया, कितना लाभ आया, तिरानवे हज़ार सात सौ पचास। उस तिरानवे हज़ार सात सौ पचास को उनके लाभ विभाजन अनुपात पाँच अनुपात तीन अनुपात दो में हमने बांट दिया। ए के हिस्से में छियालीस आठ सौ पचहत्तर आया, बी के हिस्से में अट्ठाईस एक सौ पच्चीस आया और सी के हिस्से में अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये आया, वो हमने यहाँ लिख दिया। अब प्रश्न में शर्त के अनुसार ए ने सी को गारंटी दी है कि कम से कम सी को बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा। कितना मिलेगा, बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा, जबकि उसे कितना मिल रहा है, अठारह हज़ार सात सौ पचास। कितना कम मिल रहा है, तीन हज़ार सात सौ पचास। तो वो कौन देगा, ए के लाभ में से कम कर दिया जाएगा और सी को प्लस कर दिया जाएगा। प्रश्न सॉल्व हो गया। ठीक है, तो इसमें भी ऐसी कोई समस्या हमारे सामने नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
थर्टी थ्री नंबर वाला, अमित, सुमित व समीक्षा, तीन पार्टनर हैं। Three is to two is to one, तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में लाभ विभाजन के साझेदार हैं। अमित और सुमित द्वारा समीक्षा को न्यूनतम लाभ आठ हज़ार की गारंटी दी गई। उन्होंने समीक्षा को कम से कम इतनी गारंटी दी कि तेरे को आठ हज़ार रुपये ज़रूर लाभ मिलेगा, और नहीं मिलेगा मतलब दोनों ने गारंटी दी कि कम मिला तो अमित और सुमित दोनों उसे बांटेंगे। इकतीस मार्च 2016 को लाभ छत्तीस हज़ार रुपये था। इकतीस मार्च 2016 को इनका जो लाभ है वो कितना हुआ, छत्तीस हज़ार रुपये हुआ। हमें साझेदारों के बीच लाभ को वितरित करना है, ठीक है। तो इस प्रश्न को थोड़ा सा हम साइड में कर देते हैं और हम बनाते हैं profit and loss appropriation account. Profit and loss appropriation. अभी ऑनलाइन क्लास में आवाज़ न आने के कारण आप लोगों को मैं ऑफलाइन वीडियो बना करके ये भेज रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों का आज का जो दिन है वो व्यर्थ न जाए। आप लोग इसकी शाम तक प्रैक्टिस करना और कल शाम में फिर हम मिलने वाले हैं, कल शाम में फिर हम लाइव लाइव मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये profit and loss appropriation account, particular particular amount और पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। तो मैं अभी ये लाइव क्लास हमारी लग नहीं पाई आज की, जो 10 बजे मैंने जो, जो टाइम दिया था उसमें आप लोगों को, आप लोगों ने इंतज़ार किया, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम, ये टेक्नोलॉजी है और टेक्नोलॉजी में प्रॉब्लम आती रहती है, तो वो मैं ले नहीं पाया। तो इसलिए मैं ये ऑफलाइन वीडियो आज जो हम पढ़ने वाला, जो हमारा जितना कोटा था कि हमें इतने क्वेश्चन करना था, उसके मैं वीडियो बना करके आपको भेज रहा हूँ, वो आप पढ़ लीजिए। कल हम उससे आगे के वीडियो देखेंगे, तो इसकी प्रैक्टिस आप कल दिन में ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम करते हैं, क्या लिखेंगे क्रेडिट साइड में हम, बाय प्रॉफिट एंड लॉस। कितना लाभ हुआ है उनको वर्ष के दौरान, छत्तीस हज़ार रुपये का लाभ हुआ है, ठीक है। और जिन लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई है उनके लिए बहुत सॉरी कि उन्होंने अपना बहुत कीमती टाइम इंतज़ार किया दस बजे और वो उन्हें प्रॉब्लम हो रही थी, है ना। तो कल हम फिर से लाइव मिलेंगे और आपकी जो प्रॉब्लम्स है उसे हम दूर करेंगे। तो सबसे पहले by profit and loss, net profit छत्तीस हज़ार रुपये का हुआ। अब इसमें से हमें आ, जो अमित, सुमित और समीक्षा के बीच तीन अनुपात दो अनुपात एक में इसे बांट देना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं टू प्रॉफिट Transfer to capital account. ठीक है, कौन है? अमित, सुमित एंड समीक्षा। ठीक है, इन तीनों में हमें बांटना है, तो यहाँ हम लिख देंगे छत्तीस हज़ार रुपये, इधर भी आ जाएगा छत्तीस हज़ार रुपये, ये हम उनमें बांटने वाले हैं। चलिए, अमित, सुमित, अमित को छत्तीस हज़ार रुपये में से कितना मिलेगा? उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कितना है? Three is to two is to one, ये है। तो छत्तीस हज़ार गुणित तीन बटे टोटल इससे कितने हो गए? तीन दो पाँच और एक छः, छः छः छत्तीस हज़ार, मतलब छः तिया अट्ठारह हज़ार रुपये अमित को मिला। फिर सुमित, सुमित को भी कितना मिलेगा? छत्तीस हज़ार में से दो हिस्सा मिलेगा, दो बटे छः, तो छः दोनों बारह हज़ार रुपये अब सुमित को मिलेगा। और समीक्षा, तो समीक्षा को कितना मिलेगा? छत्तीस हज़ार गुणित एक बटे छः, मतलब छः हज़ार रुपये उससे मिलने वाला है, मतलब छः हज़ार समीक्षा को मिल रहा है। अट्ठारह बारह और छः हज़ार रुपये, तो अट्ठारह हज़ार रुपये अमित को मिल रहा है। ठीक है, फिर सुमित को कितना मिल रहा है? बारह हज़ार रुपये मिल रहा है, और समीक्षा को मिल रहा है छः हज़ार रुपये। भाई अब प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो रही है कि उन्होंने समीक्षा को गारंटी दी है कि तेरे को कम से कम आठ हज़ार रुपये मिलेगा और समीक्षा को मिल रहा है छः हज़ार, तो जो दो हज़ार कम मिल रहा है वो दो हज़ार कौन वहन करेगा? अमित और सुमित। अब अमित और सुमित वो जो दो हज़ार रुपये है इसको किस अनुपात में वहन करेंगे? तीन अनुपात दो में, क्योंकि यहाँ उनका जो अनुपात क्या है? तीन अनुपात दो है। तो अमित दो हज़ार रुपये का तीन बटे पाँच, क्योंकि तीन अनुपात दो रेशों में बांटेंगे, तो पचों का बीस, मतलब बारह सौ रुपये अमित को वहन करना पड़ेगा, और सुमित को दो हज़ार गुणित दो बटे पाँच, चार सौ गुणित दो मतलब आठ सौ रुपये सुमित को वहन करना पड़ेगा। तो बारह सौ रुपये इसके खाते में से कम हो गए। थोड़ा सा हम उसको छोटा कर दूँ कि बड़ा कर दूँ, चलिए मैं उसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। चलिए, तो अमित को, अमित का अट्ठारह हज़ार रुपये का लाभ है, तो अट्ठारह हज़ार में से हम अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह हज़ार अट्ठारह हज़ार में से अमित कितना दे रहा है? बारह सौ रुपये। इसी प्रकार से जो सुमित है, सुमित को कितना देना पड़ रहा है? सुमित का कितना आया था? सुमित का आया था बारह हज़ार, तो बारह हज़ार में से सुमित को देना पड़ रहा है आठ सौ रुपये। और समीक्षा को छः हज़ार मिल रहा है, समीक्षा को कितना मिल रहा है? छः हज़ार, तो छः हज़ार प्लस दो हज़ार रुपये। मतलब ये प्रश्न बहुत आसान है। छत्तीस हज़ार रुपये का लाभ हुआ, छत्तीस हज़ार के लाभ को हमने तीन अनुपात दो अनुपात एक में बांट दिया, तो अमित को मिला अट्ठारह हज़ार, सुमित को मिला बारह हज़ार और समीक्षा के हिस्से में आया छः हज़ार। अट्ठारह हज़ार, बारह हज़ार और छः हज़ार। लेकिन उनकी शर्त के अनुसार समीक्षा को कम से कम आठ हज़ार मिलना चाहिए, तो छः हज़ार मिल रहे, दो हज़ार कम मिल रहे, तो वो गारंटी कितने दी अमित और सुमित ने कि यदि दो हज़ार, यदि जितनी भी राशि कम मिली है वो ये दोनों बराबर, ये दोनों उसके लाभ विभाजन अनुपात में बांट लेंगे। दो हज़ार, तो दो हज़ार को अमित ने और सुमित ने तीन अनुपात दो में बांटा, तो अमित कितनी वहन करेगा? बारह सौ और सुमित आठ सौ रुपये देगा। तो अमित बारह सौ रुपये दे रहा है अपने लाभ में से, तो अट्ठारह हज़ार में से बारह सौ माइनस कर दिया, और सुमित दे रहा है बारह हज़ार में से आठ सौ माइनस कर रहा है, तो ये कितना बचा? सोलह हज़ार आठ सौ रुपये अमित का हिस्सा आ गया और ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये सुमित का आ गया और आठ हज़ार रुपये समीक्षा का आ गया। तो आ जाएगा, ये हो गया सत्ताईस, पैंतीस और एक छत्तीस हज़ार रुपये। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। चलिए इसके आगे वाला एक चौंतीस नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो हम देखते हैं, जो कि इस टाइप के, आ, इस टाइप में एक लास्ट वाला क्वेश्चन है। इसके बाद फिर हमारा एक नई टाइप का हमारे पास सामने आ जाएगा। तो ये चौथा प्रश्न है चौंतीस नंबर का, अभय, सिद्धार्थ और कुसुम, ये तीन पार्टनर एक फर्म में है और उनका लाभ विभाजन अनुपात है पाँच अनुपात तीन अनुपात दो। कुसुम को लाभ शेयर के रूप में दस हज़ार की गारंटी दी गई। जो कुसुम है उसे गारंटी दी गई कि तेरे को कम से कम दस हज़ार रुपये जरूर मिलेगा। यदि कोई कमी आई तो इसे सिद्धार्थ के खाते से पूरा किया जाएगा। कुसुम को कम से कम दस हज़ार मिलेगा और दस हज़ार से कम मिला तो वो कम की राशि कौन उठाएगा? सिद्धार्थ वहन करेगा। चलिए ठीक है, इकतीस मार्च सोलह और सत्रह वर्ष के अंत में लाभ चालीस हज़ार और साठ हज़ार रुपये थे। मतलब इकतीस मार्च, देखिए यहाँ दो चीज़ें आ गई, इकतीस मार्च सोलह, इकतीस मार्च सोलह और इकतीस मार्च सत्रह, ऐसे दो ईयर आ गए। मतलब इकतीस मार्च सोलह को कितना है? चालीस हज़ार और इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह को कितना है? साठ हज़ार रुपये है। दो वर्ष का हमें लाभ विभाजन अनुपात बनाना है।
लाभ विभाजन खाता जो है, लाभ, लाभ हानि जो नियोजन खाता है दो वर्ष का बनाना है। तो सोलह में उन्हें लाभ हुआ है चालीस हज़ार और सत्रह में हुआ है साठ हज़ार। और दोनों वर्ष में हमें देखना है कि आ, कुसुम को दस हज़ार मिल रहा है कि नहीं। कुसुम को यदि दस हज़ार नहीं मिलता है तो वो कौन आ, उसकी जो कमी है उसको कौन पूरा करेगा, वो सिद्धार्थ पूरा करेगा। तो चलिए हम इसको करते हैं, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा साइड में सरका दें और हमें क्योंकि दो खाते बनाना है तो इसलिए थोड़ा सा इसको और छोटा कर देंगे। चलिए दो खाते बनाना है तो सबसे पहले तो दो हज़ार सोलह का बनाएंगे। यहाँ बनाते हैं सोलह का, पर्टिकुलर, पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर और अमाउंट, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा कंप्लीट। चलिए प्रॉफिट, ये रेड आ गया, profit and loss appropriation account, particular amount, particular और अमाउंट, ठीक है। ये कब है? ये दो हज़ार सोलह में बना रहे हैं हम। इसी प्रकार से एक और हम बना लेते हैं दो हज़ार, चलिए पहले हम दो हज़ार सोलह का ही बना लेते हैं क्योंकि हमें यहाँ डिस्ट्रीब्यूट भी करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर लाए दो हज़ार सोलह का लाभ, profit and loss, net profit कितना आया था, चालीस हज़ार रुपये। अब इस चालीस हज़ार को हम बांट देंगे, profit transfer to partners capital account. कौन कौन है? अभय, अभय, फिर है सिद्धार्थ और फिर है कुसुम। अभय, सिद्धार्थ और कुसुम, ठीक है। अब इस चालीस हज़ार को हमें उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांट देना है। अभय, सिद्धार्थ और कुसुम, कितना है? चालीस हज़ार रुपये। चालीस हज़ार रुपये को पाँच अनुपात तीन अनुपात दो में बांटना है, five is to three is to two.
तो चालीस हज़ार गुणित पाँच बटे दस, इसी प्रकार से इसका आएगा चालीस हज़ार गुणित तीन बटे दस और इसका आएगा चालीस हज़ार गुणित दो बटे दस। ठीक है, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो कट गया। कितना आएगा, चारा पंजे बीस हज़ार अभय को मिला, चार तिया बारह हज़ार रुपये सुमित आ, किसको मिल रहा है, सिद्धार्थ को मिल रहा है, और चार दोनों आठ हज़ार रुपये कुसुम को मिल रहा है। ये उनका प्रॉफिट बढ़ गया, बीस बारह और आठ, बीस हज़ार रुपये अभय को, बारह हज़ार रुपये सिद्धार्थ को और आठ हज़ार रुपये कुसुम को। अब भैया शर्त क्या थी, उनके बीच में शर्त ये थी कि कुसुम को कम से कम दस हज़ार रुपये मिलेगा। अब कुसुम को मिल रहा है आठ हज़ार, तो ये जो दो हज़ार रुपये कम मिल रहा है उसकी पूर्ति कौन करेगा, सिद्धार्थ। तो सिद्धार्थ का जो खाता है दो हज़ार रुपये से माइनस हो जाएगा, मतलब सिद्धार्थ को केवल दस हज़ार रुपये ही लाभ मिलेगा, अभय का खाता वहीं का वहीं रहेगा और इसके खाते में दो हज़ार रुपये जुड़ जाएंगे, मतलब दस हज़ार रुपये हो जाएंगे। भाई सिद्धार्थ देगा जो कमी होगी, तो सिद्धार्थ के खाते में से दो हज़ार माइनस कर दिए तो बारह हज़ार में से दो हज़ार माइनस हो गए दस हज़ार, और कुसुम को दस हज़ार मिलना था गारंटी के हिसाब से, तो आठ हज़ार में दो हज़ार सिद्धार्थ ने दे दिया तो दो हज़ार प्लस कर दिया तो दस हज़ार हो गया, टोटल हो गया चालीस हज़ार। ठीक है, तो ये वाला प्रश्न हमारा हो गया कब का, दो हज़ार सोलह का। अब दो हज़ार सत्रह में क्या दिया है, तो दो हज़ार सत्रह का देख लेते हैं, दो खाते बनाना है हमें, तो दो हज़ार सत्रह का देख लेते हैं। चलिए दो हज़ार सत्रह, यहाँ लिख देता हूँ मैं दो हज़ार सत्रह, ये आ जाएगा by profit and loss net profit. कितना आया था, साठ हज़ार। दो हज़ार सत्रह में लाभ कितना हुआ है, साठ हज़ार। इसको भी बांट देंगे, to profit transfer to partners capital account. ठीक है, वही है अभय, सिद्धार्थ और कुसुम। ठीक है, चलिए बांट देते हैं। अभय को कितना मिलेगा, साठ हज़ार, five is to three is to two, ये उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है, गुणित पाँच बटे दस। फिर सिद्धार्थ, सिद्धार्थ का साठ हजार गुणित तीन बटे दस और कुसुम, कुसुम का साठ हजार गुणित दो बटे दस। चलिए ये कट गया, ऊपर छः पंजे तीस हजार रुपये किसको मिला? अभय को। छः तिया अट्ठारह हजार रुपये किसको मिला? सिद्धार्थ को। और छः दोनों बारह हजार रुपये किसको मिला? कुसुम को। लिख देते हैं तीस हजार, अट्ठारह हजार और बारह हजार, तो टोटल आ जाएगा यहाँ साठ हजार रुपये। अब देखिए इस प्रश्न में क्या है, ए को तीस हजार मिल गया, बी को अट्ठारह हजार मिल गया और सी को मिला बारह हजार। किसको? कुसुम को। मतलब अभय को तीस हजार, सिद्धार्थ को अट्ठारह हजार, कुसुम को बारह हजार। अब प्रश्न में शर्त के अनुसार उसे कम से कम दस हजार मिलना था, उससे ज़्यादा उसे कितना भी मिल जाए उससे कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर उसे बारह हजार मिल गया, तो अब यहाँ पर कोई समस्या नहीं, उसे गारंटी दी गई थी कि कम से कम दस हज़ार मिलेगा ही। अब दस हज़ार से ज़्यादा उसे पचास हज़ार मिल जाए उससे कोई हमें मतलब नहीं है। ऐसा नहीं कि दस हज़ार से ज़्यादा मिल गया तो हम उससे वापस ले लेंगे, नहीं, दस हज़ार से ज़्यादा उसे बीस मिल जाए, पचास मिल जाए, एक लाख मिल जाए, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। लेकिन दस हज़ार से कम यदि मिलता तो उसकी पूर्ति सिद्धार्थ करता। अब यहाँ दस हज़ार से ज़्यादा बारह हज़ार मिला है तो कोई बात नहीं, उसको ले जाने दो। तो ये हमारा अकाउंट्स यहाँ पर क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो हमने इस टाइप के अभी चार क्वेश्चन किए, इकतीस नंबर से, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस और चौंतीस। ये इकतीस नंबर वाला किया, इसमें भी गारंटी दी गई थी। फिर हमने बत्तीस नंबर वाला किया, इसमें भी पहले पूंजी पर ब्याज देना था, फिर बचा हुआ लाभ उनमें आपस में बांटना था। इसके बाद हमने तैंतीस नंबर वाला किया, इसमें भी डायरेक्ट लाभ को बांटना था, गारंटी वाला था। और लास्ट वाला भी हमने चौंतीस नंबर वाला किया, जिसमें दो वर्ष के खाते बनाना था। ठीक है, तो आज हम जो ऑनलाइन क्लास में नहीं पढ़ पाए उसका मैं अभी ये वीडियो बनाकर आपको डाल रहा हूँ, आप उसकी तैयारी करिए, प्रैक्टिस करिए और कल हम 34 नंबर के आगे के जो क्वेश्चन हैं उनको करेंगे। ठीक है, शुभ रात्रि, बाय।